गुड बार्णी मीटा आज हम व्याकरण में लेसन थ्री पद परीचे पढ़ेंगे सबसे पहले पद परीचे अर्थाथ चेप्टर का जो शीर्षट है उसे समझेंगे परीचे से आप सभी लोग परीचित हैं परीचे का मतलब होता है कि अपने विशय में किसी को पताना किसी के विशय में जानना जैसे हम अपना परीचे देते हैं कि मेरा नाम गुजन शर्मा है मैं पलापुरम पेसवन में रहता हूँ मेरे पिताजी का नाम श्री राजिन प्रशाष शर्मा है माताजी का नाम श्रेमती का मुझे शर्मारी तो इस तरीके सम परीचर होते हैं पद क्या होते है तो सबसे पहले समझेंगे पद क्या होते है वर्णों के लिए से शब्द बनते हैं माते हैं ये शब्द है हमारे पास रवी ये शब्द है अभी तकी केवर सुतंत्र है कर पद बन जाएगा तब क्या बन जाएगा यह है पद बन जाएगा जैसे रवी ने खाना खा लिया रवी ने खाना खा लिया यह हमारा बात के बना अर्थार्थ अब जो रवी है वो शब्द नहीं रह गया बलकि क्या बन गया है पद बन गया तो इन ही पदों कर यह सब पद है रवी, खाना, खाव, लिया, यह सब पद बन चुके है, इनी का परीचे हम लोग इस पार्ट में सीखेंगे, तो पद परीचे का मतलब हुआ कि पदों का व्याकरण की दृष्टी से परीचे देना पद परीचे कहलाता है, अर्था व्याकरण के रूप में यानि यह पद कै व्याकरण की दृष्टी से हमें बताना है कि जो हमारे पास पद है, वो क्या-क्या है, वो चीजे भी समझ में आएंगे आप लोगों, तो वो बताना ही व्याकरण की दृष्टी से पदों का परीचे देना ही, पद परीचे कहलाता है, इसके अंतरगत हम निव्य पदों का पदों का परीचे सीखेंगे जैसे संध्या पदों का परीचे सीखेंगे उसके अलावा सर्वना पदों का परीचे सीखेंगे विशेशर पदों का परीचे सीखेंगे क्रिया विशेशर पदों का परीचे सीखेंगे क्रिया पदों का परिच्छे सीखेंगे और समुचे बोहर पदों का परिच्छे सीखेंगे इन इन पदों का हम लोग परिच्छे इस पार्ट के अंतरगा सीखेंगे तो सबसे पहले हम संग्या पदों का परिच्छे सीखेंगे कि संग्या जो हमारे पादों का परीचे किस प्रतार दिया जाता है तो संग्या पदों का संग्या पदों का परीचे देते समय हमें निम्द बाते ध्यान में रखनी है जो बाते हमें यहां बताओंगा वो सारी बाते हमें ध्यान रखनी है संग्या पतों का परिचय डेटे समय जैसे सबसे पहले हम बताएंगे भेड यानि है संग्या का कौन सा भेड संग्या के तीन में नोटेंगे व्यक्ति वाचक संग्या जाति वाचक संग्या भाव वाचक संग्या कि अब इसे पैसे में उसमें पहचानेंगे कि वह संग्या का कौन सा व्यक्ति वाचत है या भाव वाचत है फिर भेच के बाद हम बताएंगे बचन यानि कि जो हमारा साथ है वह एक बचन है या बहु बचन है बचन के बाद हम बताएंगे लिंग कि हमारा जो पद है वो पुलिंग है या इस तरी लिंग है उसके बाद हम बताएंगे कार्ट कि हमारा कौन सा कार्ट है कर्टा कार्ट है कर्म कार्थ है, करण कार्थ है, संप्रदान कार्थ है, अपादान कार्थ है, संबन कार्थ है, कारक में या समभोजन कारक की कौन सा कारक है हमें यह है बताना है क्लियर क्या बताना है हमें इसमें कि इसमें कौन सा कारक संग्या पदो का परीचे देते समय हमें निन्म बातों पर ध्यान रखना है कौन कौन सी बातों पर कि धेद कौन सा है गत्ति वाचक है जादी वाचक है भाब वाचक है वचन बताना है एक वचन है या बहुचन है लिंग बताना है पुर लिंग है या श्त्री लिंग है कारक बताना है कि कौन सा कारक है अब इस चीज को हम एक उधारण के वारा समझेंगे कि कैसे परीचे देना है आप लोगों को तो एक पेंगेस मैं बोर्ड कर लिख कर आप लोगों को समझाता हूं कि किस प्रकार से हम परीचे देते हैं गौरब ने गौरब ने अपने भाई को पढ़ाया गौरब ने अपने भाई पढ़ाया यह हमारे क्या होगए एक सेंटान्ज होगया कि गौरब ने अपने भाई को पढ़ाया क्लियर इसमें हमें गौरत में इसका परीचे देना है तो सबसे पहले तो हम भेवी बताए कि क्योंकि फिलालतों में पताए कि हम संग्या पदों का परीचे सीख रहे हैं तो सबसे पहले हम धेद बताएगे तो गौरत क्या है व्यक्ति का नाम है तो यदि व्यक्ति वाचक संग्या होगा है व्यक्ति वाचक संग्या उसके बाद उसमें वचल बता देगे तो हुझयदा देगे वचल देगे लिंक बताएं कि रगता है तो फूलिंग हो गया और ने के द्वारा कमिन पता लगा कि को ने जो होता है वह करता देगे का चिन होता तो यह लिए प्रका घारत हो गया करता कार्ण़ गया तो यह इसका परीचय हो गया गौरफ का परीचय यानि गौरफ पत क्यों था उसका यह हमारा परीचय हो गया तो यह होता है हमारा सग्यामदों का परीचय है इसी प्रकाश इसी सैंटेंग्स के भाई को इसका परिच्छ देना है अगर हमें तो फिर हम समझेंगे कि भाई कौन सी संग्या है तो हमें पता है यह गौरफ का भाई है पर्टिकूलर हमें पता है इसलिए यहां पर भाई क्या हो जाएगा? व्यक्ति वाचक संग्या हो जाएगा? क्या होना है द्यक्ति माचत संग्या अकेला ये सिंगल एक मचन भाई यानि पोड़ी और ओके द्वारा जो ये ओचिन लगा है भाई को तो हमें क्या पता लगा करता ने कर्म को तो यानि कर्म कारत हो गया कौन से कारत हो गया कर्म कारत हो गया तो यह होता है संग्या पतों का परीचर तो संग्या पतों का परीचर देते समय हमें हमें क्या कराद रखना है कि हमें लेको संग्या का भेद बताना है कि संग्या का कौन सा भेद है Second, हमें उसमें वचन बताना है कि वचन क्या होता है एक वचन है या बहुवचन है और फिर third, लिंग बताना है कि पूर लिंग है या इस्त्री लिंग है और उसके बाद कारक बताना है क्या बताना है? कारक बताना है इस तरीके से ये हमारा संग्यापदों का परीचय हमने आज सीखा अगली वीडियो में मैं आप लोगों को सरवनामपदों का परीचय हम किस प्रकार देते हैं तो प्रैक्टिस कीजिएगा संग्यापदों के परिचे देने की जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे जितना ज़्यादा आपनों को समझ में आएगा